Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपने रिबॉन्डिंग, smoothening या केराटिन करवाई है तो आपको अपने बालों की केयर किस तरह से करनी है। Smoothening करवाने के एक हफ़्ता, मतलब smoothening जब आपने करवाई है उसके बाद एक हफ़्ता आपको बहुत ज़्यादा अपने बालों की केयर करनी चाहिए। तो आज की वीडियो में बताऊंगी कि कौन सी चीज़ें आपको करनी चाहिए और कौन सी चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए। तो मेरी सिस्टर ने, आप देख सकते हैं, उसने smoothening करवाई है और उससे smoothening करवाई अभी सिर्फ दो दिन हुए हैं। तो सबसे पहले तो हमें अपने बालों पर थोड़ी थोड़ी देर बाद कॉम्बिंग करते रहना चाहिए। बालों में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं हमने पड़ने देने हैं। बालों को बिल्कुल टेंगल फ्री रखना है। अच्छी तरह से बालों पर कॉम्बिंग करनी है। अगर आपको पॉनीटेल करनी है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी कि आपको किस तरह से पॉनीटेल करनी है, क्योंकि शुरू शुरू में हमारे बाल ना जिस तरह से आप बालों को रखेंगे उसी तरह से आपके बाल हमेशा के लिए, मतलब पूरा एक साल आपके बाल वैसे ही रहेंगे। तो आफ्टर वन वीक तो मतलब कि smoothening के बाद एक हफ़्ता तो आपको बहुत अच्छी वाली केयर अपने बालों की करनी पड़ेगी। उसके बाद पूरा एक साल डेढ़ साल आपके बाल बिल्कुल वैसे ही रहेंगे। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि कॉम्बिंग आपको बार बार करनी है, बालों में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ने देने चाहिए। उसके बाद ना आपको सीरम का ज़रूर यूज़ करना है। जब भी आप हेयर वॉश करते हैं उसके बाद आपको सीरम ज़रूर अपने बालों में लगाना है। सीरम लगाने से एक तो हमारे बालों में ना टेंगल्स नहीं पड़ेंगे और हमारे बाल बिल्कुल स्मूथ हो जाएंगे, बालों में एक अच्छी सी शाइन आएगी। अगर आपने रिबॉन्डिंग, smoothening या केराटिन करवाई है तो सीरम का यूज़ आपको ज़रूर करना ही चाहिए, इसे कभी भी स्किप मत कीजिए। इस तरह से आपको सीरम को लगाना है, लेंथ पर लगाना है। जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट बच जाए उसे आपको आ, मतलब सारे बालों में लगा लेना है, स्कैल्प पर लगा लेना है। इसके बाद फिर आपको अच्छी तरह से कॉम्बिंग करनी है। बालों को कानों के पीछे बिल्कुल भी नहीं करना है। बालों को आपको हमेशा हर टाइम बिल्कुल सीधा रखना है। अगर आप घर का काम कर रहे हैं, आपको बाल इरिटेट कर रहे हैं कि मुझे बालों को बांधना है, तो देखिए जिस तरह से मैंने बालों को बांधा है ना, इस तरह से आपको बालों को बिल्कुल भी नहीं बांधना है। टाइट वाले रबड़ बैंड का यूज़ नहीं करना है। तो गाइज़, अगर आप घर का काम कर रहे हैं, आपको बालों को बांधना है तो आपको बिल्कुल लूज़ रबड़ बैंड डालना है। इस तरह के स्क्रंचेस का यूज़ करना है और बिल्कुल लूज़ इसे बांधना है। सिर्फ और सिर्फ दो फोल्ड करने हैं और, और मतलब कि ना हाई पॉनीटेल तो बिल्कुल भी नहीं करनी है, बिल्कुल लो पॉनीटेल करनी है और वो भी बिल्कुल टाइट करके रबड़ बैंड नहीं डालना है, बिल्कुल लूज़ सा रबड़ बैंड डालना है और उसे भी हमें मतलब थोड़ी थोड़ी देर बाद खोलते ही रहना है। जैसे कि एक घंटा आपने बांध कर रखे हैं तो अब बालों को खोल लीजिए।
टाइट रबड़ बैंड का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। सो अगर आप सो रहे हैं, सोते टाइम आपको बालों को इस तरह से पीछे की साइड रखना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे ना तो आपके बाल एक डेढ़ साल बिल्कुल ही एज it is रहेंगे, आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा। होप गाइज आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना।